हेलो दोस्तों, नमस्ते, आदाब और सत श्री अकाल। आपका दोस्त गौरव इस सुनहरी शाम में आपका स्वागत करता है, जहां पर हम करने वाले हैं SSC CGL 2022 के मॉक टेस्ट। और अभी हमने मॉक टेस्ट 13 लगाना है। इससे पहले हमने मॉक टेस्ट 12 लगा लिया है, जहां पर अपन ने तैयारी को एकदम पुख्ती करते हुए चल रहे हैं। तो फटाफट से गाइस एक बार सारे योद्धाओं को जोड़ लेंगे, सारे दोस्तों को बुला लेंगे। हाँ Ranjan good evening, Zeba good evening, Minhaj good evening. फटाफट से एक बार बुला लेते हैं दोस्तों, जिससे ज्यादा से ज्यादा योद्धा जुड़े और ये जो जंग है उसमें हम अच्छे से पार्टिसिपेट कर सके। हाँ छाया गुड इवनिंग। तो स्टार्ट करते हैं। एक बार आप मुझे बता दीजिए मेरी वॉइस आप तक आ रही है? अगर आ रही है तो फिर हम आगे बढ़ते हैं। हाँ हाँ घुंगरू गुड इवनिंग। फटाफट से एक बार थम्स अप कर दीजिए। यहां पर जेबा ने कह दिया यस। चलिए, तो मतलब मेरी वॉइस आप तक आ रही है, ठीक है। सत्या गुड इवनिंग। यहां पर हम बढ़ेंगे अपनी स्लाइड, नेक्स्ट स्लाइड की तरफ, जहां पर है मोटिवेशनल कोट। मोटिवेशनल कोट जो है, जो लोग अपनी तुलना दूसरे व्यक्तियों से करते हैं उन्हें याद रखना चाहिए कि सूर्य और चंद्रमा अपने अपने समय पर चमकते हैं। सही बात है दोस्तों, कोई बात नहीं, अपनी तुलना उनसे मत करो भैया कि वो उनका सिलेक्शन हो गया या आपका सिलेक्शन नहीं हुआ है, या फिर उसका तो सिलेक्शन नहीं हुआ मेरा सिलेक्शन हो गया है। क्यों? क्योंकि मेहनत अगर आज आप कर रहे हो, मेहनत कोई दूसरा कर रहा है, तो देख लेना एक दिन तो चमकेगा। समय अलग अलग होगा लेकिन चमकेगा जरूर। तो किसी से कंपैरिजन नहीं करना है और आगे बढ़ते रहना है, क्योंकि अपना तो मोटो ही है, झुकूंगा नहीं। तो जब झुकूंगा नहीं तो पढ़ाई करके सिलेक्शन लेके दिखाऊंगा। चलिए आगे बढ़ेंगे और फिर मैं आपसे पूछना चाहूंगा, आर you ready? एक बार फटाफट से बताइए, आर you ready? यहां पे भैया तो बोल रहे हैं यस, आप क्या बोलते हो? यहां पे पवन ने कह दिया है ठीक है, रेडी हैं। आयुषी यस यस, जेबा, सत्या, रंजन। चलिए तो आगे बढ़ेंगे पहले क्वेश्चन की तरफ। पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर, Prolific Indian painter Maqbool Fida Hussain predominantly used which of the these animals to depict a lively and free spirit in his painting? Vipul भारतीय चित्रकार मकबूल फिदा हुसैन ने मुख्य रूप से अपने चित्रों में जीवित और मुक्त आत्मा का चित्रण करने के लिए इनमें से किस जानवर का इस्तेमाल किया? एलिफेंट, हॉर्स, काउज और टाइगर।
बताइए। यहां पे हाउंड ने सबसे पहले जवाब दिया है कि सर हॉर्सेस होगा, आ, फिर सौरभ भी कह रहे हैं हॉर्सेस, रंजन कह रहे हैं बी ऑप्शन, मतलब हॉर्सेस के साथ ही जा रहे हैं। भाई सारे योद्धाओं घोड़े पे बैठ के ही लड़ोगे कुछ, अच्छा हाथियों पे भी बैठे हैं, सत्या हाथी बोल रही हैं, ओके। यहां पर लेकिन मैं बताना चाहूंगा मेरे योद्धा बिल्कुल घोड़ा सही है। यहां पे जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा हॉर्सेस। भैया आपने एम एफ हुसैन, यहां पे जो नाम लिखा है मकबूल फिदा हुसैन, वो शॉर्ट फॉर्म में एम एफ हुसैन है, और उनकी पेंटिंग में आपने कई बार देखा होगा, कई बार ज्यादा से ज्यादा हॉर्सेस ही बने मिलते हैं। यस सौरभ, चलिए हाँ छाया, हॉर्सेस 100% करेक्ट है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। The ruins of ancient city of Hampi, capital of Vijayanagar, is located in which present day of Indian state? Vijayanagar की राजधानी हम्पी के प्राचीन शहर के खंडहर वर्तमान किस भारतीय राज्य में स्थित है? बिहार, तेलंगाना, कर्नाटक और हरियाणा। हाउंड ने सबसे पहले जवाब दिया है। हाउंड क्या बात है, आज सबसे पहले आपके आंसर आ रहे हैं। फिर सौरभ, नूतन, मिनाज, मनीषा, जेबा, पवन, रिम्पा, वेरी गुड। यहां पे जो करेक्ट आंसर होगा तेलंगाना नहीं होगा भैया, ये कहां कौन सी दुनिया में सो रहे हैं। यहां पे कर, कर्नाटका बिल्कुल करेक्ट आंसर है, कर्नाटका होगा करेक्ट आंसर। अब देखिए इन्होंने क्या कहा है, विजयनगर अंपायर। विजयनगर अंपायर को फाउंड किसने किया था, ये अभी हमने कुछ ही दिन पहले देखा था, हरिहर और बुक्का ने। किसने? हरिहर और बुक्का ने। कौन से ईयर में किया था आप फटाफट से बता देंगे, जल्दी बताएंगे। कौन देखते हैं कौन बताता है। हाँ अफसाना कर्नाटका सही है, आ, हरिहर बुक्का ठीक है। 1336 यहाँ पे पलक ने बहुत जल्दी रिप्लाई किया है, बहुत बढ़िया पलक। मनीषा फिर आ गया है आंसर, यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा 1336, ठीक है, ये भूलेंगे नहीं। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ, लेकिन एक बार गाइस फटाफट से शेयर कर दो जिससे ज्यादा से ज्यादा योद्धा जुड़े, और हम बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। Sir Thomas Roe came as an official ambassador from King James I of England to which Mughal emperor's court? Sir Thomas Roe England के राजा जेम्स वन के आधिकारिक राजदूत के रूप में किस मुगल सम्राट के दरबार में आए थे? शाहजहां, जहांगीर, औरंगजेब, अकबर। यहां पर जवाब देते हुए हाउंड ने कहा है जहांगीर, जेबा, कोई बात नहीं। हाउंड यहां पर आप बचपन से टैलेंटेड हैं, लोगों ने नहीं रिकॉग्नाइज किया है, लेकिन अगर आप टैलेंटेड हैं तो यहां पे रिकॉग्निशन मिलेगी, क्योंकि आपके जवाब बहुत जल्दी आ रहे हैं और विथ कॉन्फिडेंट आ रहे हैं। शाबाश। सौरभ ने भी सही दिया है, रंजन आ रहे हैं, कह रहे हैं जहांगीर, जहांगीर, ठीक है, सभी के आ रहे हैं जहांगीर, तो यहां पे करेक्ट आंसर है जहांगीर। अब आपको बताना है कौन से ईयर में आए थे भैया, ठीक है। और देखिए जहांगीर जो थे वो एक मुगल सम्राट थे। मुगल सम्राट के लिए तो हमने कई बार ट्रिक देखी, कौन सी देखी? भाजसा देखी, ये याद रखेंगे।
और मुगल ने अपना परचम कब लहराया? 1526 में, फर्स्ट बैटल ऑफ पानीपत में, जहां पर बाबर ने इब्राहिम लोधी को हरा दिया था, जो कि लोधी राज्य का क्या था, आखिरी राजा था। वेरी गुड, 1615, 1615, वेरी गुड, बहुत बढ़िया हाउंड, मानना पड़ेगा अच्छे से कर रहे हो तैयारी। पलक वेरी गुड, मिन्हाज बहुत बढ़िया, रंजन वेरी गुड। यहां पे लिख लीजिए 1615 में, ठीक है। आगे बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। एबी डिविलियर्स भी आ गए हैं, चलिए गुड इवनिंग, फटाफट से आ जाइए। Which of these words refers to the scientific study of domestic dog? इनमें से कौन सा शब्द घरेलू कुत्तों के वैज्ञानिक अध्ययन को संदर्भित है? साइनोलॉजी, क्रीमेटिस्टिक्स, कार्पोलॉजी और क्रेनियोलॉजी, बताइए। हेमलता ने कहा है sir A, very good Hemlata, आपने लीड ले ली। जेबा बोल रहे हैं वन, रिम्पा ने कहा है वन, शुभम कह रहे हैं वन, मिन्हाज ठीक है, अफसाना, सौरभ, घुंगरू, सत्या, वेरी गुड डिलीवर। चले यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा वो होगा साइनोलॉजी, जिसको हम कहते हैं स्टडी ऑफ डॉग। यहाँ पे क्रिस्मेटिक्स दिख दिया है तो ये होती है स्टडी ऑफ, बताइए किसकी होती है study of monetary, very good, study of monetary क्या होती है? Study of monetary. Carpology किसे कहते हैं? Study of seeds of flower, ठीक है, ये भी याद रखेंगे। बहुत बढ़िया, साइनो एक ग्रीक वर्ड है, वेरी गुड, जिसका मतलब होता है डॉग। बहुत बढ़िया, आगे बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। Which of these bone is not the part of human ear? इनमें से कौन सी हड्डी मानव कान का हिस्सा नहीं है? इनकस, मेलियस, स्टेपेस, फीमर, फटाफट से बताएंगे। यहां पे सौरभ ने कहा है डी ऑप्शन, मतलब फीमर बता रहे हैं। आ, मनीषा कह रहे हैं डी, रिम्पा भी कह रहे हैं डी। अरे भैया ओहो हो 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 हो, इतने आसान क्वेश्चन आ गए हमारे योद्धा के सामने तो वो तो मार ही देंगे। उनको पता है भैया कि जो लार्जेस्ट बोन है बॉडी में कौन सी है, वो वो फीमर ही है। क्या है? फीमर, जो कि किस क्या बोलते हैं हम उसको, थाई बोन पर, क्योंकि थाई पर प्रेजेंट होती है इसलिए इसको थाई बोन कहते हैं। स्मॉलेस्ट आपको पता होना चाहिए वो होती है स्टेपिस, ईयर में प्रेजेंट होती है। ये तीनों के तीनों ईयर के बोन हैं, इनकस, मेलियस, स्टेपिस, तो भूलिएगा नहीं। आगे बढ़ेंगे, ठीक है। हाँ मनीषा, थाई बोन कहते हैं, स्मॉलेस्ट स्टेपिस है, फीमर, ठीक है, बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन अपनी स्क्रीन पर ये रहा। In which year Sanchi was discovered after being abandoned for nearly 600 years? लगभग 600 वर्षों के लिए त्याग दिए जाने के बाद सांची की खोज किस वर्ष में हुई थी, बताइए।
सौरभ ने कहा है सर सिक्सटीन आ, सिक्सटीन सिक्सटीन आ रहे हैं। हेमलता ने कहा है सर ऑप्शन नंबर बी मतलब 1820। फिर कुछ लोगों के आ रहे हैं 1818, एबी डिविलियर्स कह रहे हैं 1818, 1820 आ रहे हैं, 1816 भी आ रहा है। कैप्टन मॉर्गन आ चुके हैं और कैप्टन ने कहा है कि सर 1818 पक्का होगा 100%। तो भैया कैप्टन मॉर्गन आप बिल्कुल कैप्टन की तरह आए हैं, ऐसा ही होना चाहिए। यहां पे हाउंड ने भी कहा है कि sir 100% 18 18, very good hound. आज तो एकदम अलग ही है हाउंड, एकदम जोश में है, बहुत बढ़िया। इसी तरह से तैयारी करते रहिए हाउंड, आपका सिलेक्शन डेफिनेटली होगा जिस तरह से आप आंसर दे रहे हो, वेरी गुड। चलिए रंजन वेरी गुड, अगले प्रश्न पे बढ़ते हैं। Red worms have structure name dash which helps in grinding their food. लाल कीड़ों में डैश नामक एक संरचना होती है जो उनके भोजन को पीसने में उनकी मदद करती है। क्रॉप, गिजर्ड, इंटेस्टाइन और इसोफेगस। हाँ विकी गुड इवनिंग, फटाफट से आ जाइए, जुड़ जाइए। और यहाँ पर जो जंग चल रही है, यहाँ पे हाउंड ने कहा है सर गिजर्ड मतलब ऑप्शन नंबर टू, ठीक है। प्रियंका ने भी कहा है, पलक ने भी कहा है, घुंगरू कह रहे हैं ऑप्शन नंबर फोर ईसोफेगस। थोड़ा सा कंफ्यूजन है यहां पर। हिमांशु वेरी गुड, अभिषेक बहुत बढ़िया, वाहिदा ने बिल्कुल करेक्ट आंसर दिया है। यहां पे जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा गीजर। अब आप ईसोफेगस क्यों दे रहे हो? देखिए ईसोफेगस तो ह्यूमन में होती है, क्या बोलते हैं जिसको बोलते हैं फूड पाइप, क्या बोलते हैं फूड पाइप बोल लेते हैं, इसी से भैया विंड भी जानी है, ठीक है। अब ईसोफेगस में कोई डाइजेशन भी नहीं होता है। इंटेस्टाइन आपको पता है भैया ये भी इसमें पूछ रहा है रेड वॉर्म के बारे में, तो उसमें गीजर्ड प्रेजेंट होता है। क्या गीजर्ड? हाँ भोलू गुड इवनिंग, फटाफट से जुड़ जाइए। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ेंगे, लेकिन एक बार सभी लोग शेयर करेंगे और लाइक करेंगे तभी मजा आएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। Which of the following book is not written by Salman Rushdie? निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक सलमान रुश्दी द्वारा नहीं लिखी गई है? Midnight Children and area area of darkness, ये एरिया नहीं होना चाहिए था, ये एरा होना चाहिए था, ठीक है। द स्टेनिक सैटेनिक वर्सेस और शेम, बताइए। यहां पे लोग कह रहे हैं option number B, B B आ गया है। सौरभ, अफसाना, रिम्पा, मिनहाज, वाहिदा, प्रसन्नजीत, एबी डिविलियर्स, बहुत बढ़िया, ठीक है। चलिए यहां भोलू वेरी गुड, यहां पे करेक्ट आंसर होगा एन एरा ऑफ डार्कनेस। क्यों? क्योंकि ये सलमान रुश्दी की बुक नहीं है, ये किसने लिखी है? शशि थरूर ने। किसने लिखी है? शशि थरूर जी लिखे हैं, तो ये याद रखेंगे, ठीक है।
Very good Hemlata, very good, Shashi Tharoor ji द्वारा लिखी गई है। आगे बढ़ेंगे अगले प्रश्न पे, लेकिन आगे बढ़ने से पहले यहां पर मैं बताना चाहूंगा testbook लेकर आया है one pass to ace all exam. यहां पर आप डायरेक्टली साढ़े चार सौ से भी ज्यादा की एग्जाम की तैयारी कर सकते हो। थर्टी वन थाउजेंड से भी ज्यादा मॉक टेस्ट लगाने का मौका मिलेगा। और सबसे बड़ी बात कि भैया आप जैसे यहां पे साढ़े तेरह लाख योद्धा खड़े हैं लड़ने के लिए, तो आप पास खरीद सकते हैं जहां पर आप कोड यूज कर सकते हैं G A M P A S S, जो कि मेरा कोड है, वहां पर आपको 15% का डिस्काउंट मिलेगा। ठीक है, तो कैसे खरीदना है एक बार वो देख लेते हैं। भैया सिंपली आपको गूगल पे जाना है, गूगल करना है वहां पर, और आप देखेंगे कि testbook के साइट मतलब यूट्यूब पे ओपन कर लीजिए वीडियो, ये अपनी लाइव चल रही है, इसको अपन ओपन कर लेते हैं और नीचे डिस्क्रिप्शन पर आ जाते हैं। जैसे डिस्क्रिप्शन पर आएंगे तो आप देखोगे यहां पर आपको एक लिंक मिल रही है, लिंक को क्लिक करना है और आपके पास एक नया पेज ओपन होगा जहां पर आपको इंफॉर्मेशन मिलेगी monthly testbook, yearly testbook pass और लाइफ टाइम testbook जो कि 599 में है। ठीक है, आपको यहां अप्लाई करना है कूपन। कूपन क्या अप्लाई करेंगे, G A M P A S S, और इसको अप्लाई करते ही आप देखेंगे कि आपके पास डिस्काउंटेड रेट आ जाएगा। तो गाइस मॉक लगाइए, क्यों? क्योंकि जब तक आप मंजिल पाना चाहते हो और तैयारी करना चाहते हो तो पता होना चाहिए कि जंग में, असली जंग में कितनी तकलीफें आती हैं। तो वो आपको यहीं से पता चलेगा कि आप कितने पॉजिटिव और कितने निगेटिव मार्क कर रहे हो। चलिए अपनी पीपीटी की तरफ वापस से बढ़ते हैं और आपकी स्क्रीन पर अगला प्रश्न ये रहा। The Araku Valley, a tourist resort, is located near which of these cities of South India? Araku घाटी एक पर्यटन स्थल दक्षिण भारत के किस शहर के पास स्थित है? विशाखापट्टनम, बेंगलोर, मदुरई, कोची। कतई जहर सवाल, कतई जहर, बताइए क्या होगा इसका आंसर? लोगों ने दिया है विशाखा बोल रहे हैं, यहां पर ए आ रहा है मिन्हाज का, जेबा का, प्रिया का, ठीक है, पूनम बोल रहे हैं ए ऑप्शन, आयुषी। मैं इसको कतई जहर सवाल बोल रहा हूं और आप तो इतनी आसानी से आंसर दे रहे हो। यहां पे करेक्ट आंसर होगा विशाखापट्टनम। सबने छल्ली छल्ली कर दिया इसको, क्या कर दिया? छल्ली छल्ली कर दिया। हाँ कैप्टन मॉर्गन 100% करेक्ट है। आगे बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। What is the more common name of solid carbon dioxide? ठोस रूप में कार्बन डाइऑक्साइड को आमतौर पर किस नाम से जाना जाता है? Dry ice, potash, Epsom, quicksilver.
सौरभ ने कहा है आइस, आइस ऑप्शन नहीं है सौरभ। <laughs> एबी डिविलियर्स कह रहे हैं dry ice, option number A, option number A आ रहा है। Captain Morgan, Minhaj, Ayushi, Afsana, very good. यहां पे करेक्ट आंसर होगा ड्राई आइस, ठीक है, ये याद रखेंगे। पोटाश क्या होता है बताइए, पोटेशियम कार्बोनेट होता है कि नहीं होता है, तो ये भी याद रखेंगे, क्या होता है, पोटेशियम कार्बोनेट, ठीक है, ये याद रखेंगे। क्विक सिल्वर किसको बोलते हैं, एचजी मतलब मरकरी, ये भी याद रखेंगे। हाँ चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर, veteran freedom fighter, social reformer and feminist Savitribai Phule hailed from which of the following states of India? वयोवृद्ध स्वतंत्रता सेनानी, समाज सुधारक और नारीवादी सावित्रीबाई फुले भारत के निम्नलिखित में से किस राज्य से हैं? गुजरात, राजस्थान, उड़ीसा, महाराष्ट्र। यहां पे लोग फोर फोर कह रहे हैं, मनीषा कह रही है महाराष्ट्र, आयुषी कह रही है डी, सौरभ कह रहे हैं सी, मतलब उड़ीसा से कह रहे हैं। यहां पे डी डी आ रहा है सभी का आंसर, ठीक है। एबी डिविलियर्स भी कह रहे हैं महाराष्ट्र, छाया ने भी कहा है हंड्रेड परसेंट सर महाराष्ट्र, तो वेरी गुड, ये महाराष्ट्र से थी, ठीक है। और इनकी शादी किससे हुई थी ये भी आप बता दीजिए, सावित्रीबाई फुले की, बताइए, मैं नहीं बताऊंगा। इनके हस्बैंड का नाम क्या था, वैसे आपने देख लिया होगा, लेकिन बताइए क्या नाम था, फटाफट से बताएंगे। ज्योतिबा फुले, वेरी गुड। सबसे पहले सनी ने दिया है, very good, Jyotiba Phule correct answer होगा। और इन्होंने एक बुक लिखी थी, कौन सी लिखी थी? गुलामगिरी। कौन सी लिखी थी? गुलामगिरी। ये बहुत फेमस बुक है, पूछ सकता है आपसे एग्जाम में। चलिए आगे बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। वेरी गुड सैलमन, अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, name the physicist who is credited with the discovery of neutron. This 1932 discovery led his winning the Nobel Prize. उस भौतिक विज्ञान की का नाम बताइए जिसे न्यूट्रॉन की न्यूट्रॉन की खोज का श्रेय दिया जाता है। 1932 की इस खोज के कारण उन्हें नोबेल पुरस्कार मिला। फ्लेमिंग, फर्मी, मैक्स प्लैंक और जेम्स चैडविक। बहुत ही आसान क्वेश्चन जिसमें सारे के सारे लोग अच्छा कर सकते हैं। सौरभ, आकाश, ज्योति, हेमलता, सनी, प्रसन्नजीत, यादव बॉय, बहुत बढ़िया, छाया, वेरी गुड। यहां पे करेक्ट आंसर होगा जेम्स चैडविक, जिन्होंने खोज की किसकी? न्यूट्रॉन की। न्यूट्रॉन की खोज जेम्स चैडविक जी ने कर दी। अब मुझे बताइए प्रोटॉन की खोज किसने की? कंफ्यूज मत होइएगा, प्रोटॉन बता दीजिए फटाफट से।
जल्दी बताएंगे, देखते हैं किसका सही जाता है। प्रोटॉन की खोज किसने की? बहुत से लोग इसमें कंफ्यूज होंगे, मैं ठीक है कुछ लोग तो सही जवाब दे रहे हैं, लेकिन पलक ने कहा है रदरफोर्ड, आ, बाकी लोग क्या कह रहे हैं, कैप्टन मॉर्गन भी कह रहे हैं रदरफोर्ड, और छाया कह रही है हंड्रेड परसेंट सर रदरफोर्ड होगा। लेकिन मैं आपको कहना चाहूंगा कि रदरफोर्ड करेक्ट आंसर इसका नहीं है, इसका करेक्ट आंसर है गोल्डस्टीन। क्या है? गोल्डस्टीन। बहुत से लोग गलती करते हैं, प्लीज आप मत करिए, ठीक है। Goldstein is the correct answer. चलिए आगे बढ़ेंगे। Very good AB de Villiers, 200% आप बोल रहे हो। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ, लेकिन एक बार फटाफट से शेयर कर दो और मैं बढ़ता हूं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, Which of these institution fixes the repo rate and the reverse repo rate in India? इनमें से कौन सी संस्था भारत के रेपो दर और रिवर्स रेपो दर की ठीक करती है? Ministry of Finance, State Bank of India, Comptroller Auditor General, Reserve Bank of India. Rajat कह रहे हैं डी, डी ऑप्शन आ गया। सौरभ, कैप्टन मॉर्गन, पीहू, जय महाकाल भी जुड़ चुके हैं, Hemlata, Salmon, Pinky, very good, Manisha, बहुत बढ़िया। यहां पे करेक्ट आंसर होगा रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। अब आपको बताना है कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया कब स्टेब्लिश्ड हुआ, किस ईयर में स्टेब्लिश्ड हुआ, बताइए फटाफट से, जल्दी बताएंगे, देखते हैं किसका जवाब आता है सबसे पहले। अभी किसी का नहीं आया है। यहाँ पे डिविलियर जी ने सबसे पहले दिया है। हाउंड यहाँ पे 34 बोल रहे हैं, नहीं 35 35 35, ठीक है भैया 35 हम लिख देते हैं 1935। और इसका हेडक्वार्टर कहां पर है? मुंबई में है। कहां पर है? मुंबई में है, ये भी याद रखेंगे। चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर, Kolathunadu, Valluvanad and Thekkumkur were ancient small time kingdoms in which state of India? Kolathunadu, Valluvanad और थेकुम थेकुमकुर भारत के किस राज्य में प्राचीन काल के समय में राज्य थे? कर्नाटक, केरला, बिहार, गुजरात। यहां पे हम एलिमिनेट भी कर सकते हैं। एबी डिविलियर्स कह रहे हैं केरला, केरला, केरला आ रहा है सबका। रिम्पा, प्रसन्नजीत, पीहू, सैलमोन, जेबा, अफसाना, हाउंड, हाउंड का है, ठीक है ठीक है ठीक है। यहाँ पे चलिए यहाँ पे चेक करते हैं, यहाँ पे करेक्ट आंसर जो है वो है केरला। बहुत बढ़िया जवाब दिया है भैया। मुझे एक बात बताइए, आप लोग किस चक्की का आटा खाते हैं? ऐसे ऐसे नाम को भी आप लोगों ने छोड़ा नहीं है भैया। पढ़ने में दिक्कत हो जाए लेकिन योद्धा लोग नाम तक नहीं छोड़ रहे हैं। हाँ, यहाँ पे कुछ लोगों ने दिमाग लगाया है, वो मुझे भी पता है कि यहाँ पर इन्होंने इस तरह से दिमाग लगाया होगा, विच इज वेरी गुड. और यहाँ पर, यहाँ पर देखिए मेंशन्ड है सारी चीजें नाम, और वेम्बनाड जो है वो तो केरला में ही है।
<laughs> कैप्टन मॉर्गन आशीर्वाद की चक्की का, ठीक है। चलिए कोई नहीं कोई नहीं, कहीं का भी आटा खाइए लेकिन तैयारी तो करनी है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, Ajatashatru a ruler of the Haryanka dynasty was the son of. Haryanka वंश के शासक अजातशत्रु के पुत्र थे बिंबिसार, नागदशक, अनुराधा और उदयन। बताइए, अनुरुधा। यहां पे लोग कह रहे हैं एबी डिविलियर्स भैया बिंबिसार आप बोल रहे हैं, और बाकी लोग क्या बोल रहे हैं देखते हैं। ए ए ऑप्शन आ रहा है, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। यहां पे करेक्ट आंसर हो जाएगा बिंबिसार। क्या होगा? बिंबिसार। बिंदुसार नहीं है भाई, बिंदुसार होंगे तो मौर्यन डायनेस्टी, बिंबिसार होंगे तो हरियंका डायनेस्टी। ये क्या थे? फाउंडर थे, ठीक है, ये भी याद रखेंगे। इन्हीं के लड़के कौन थे? अजात शत्रु थे, ये भी याद रखना है। उदयन पहले वो बने राजा जिन्होंने पाटलिपुत्र शिफ्ट कर दी कैपिटल, ठीक है, ये भी याद रखना है। हाँ चलिए आगे बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न, चलिए अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर। Which of the following festival means merry making of the god? निम्नलिखित में से किस त्योहार का अर्थ है देवताओं और देवियों का आनंदोत्सव? लाई हरोबा, मकर संक्रांति, दिवाली और पोंगल। यहां पे एबी डिविलियर्स ने कह दिया सर लाई हरोबा। बाकी लोग क्या कह रहे हैं? आ, ठीक है, सभी के ए ए ऑप्शन आ रहे हैं। रिम्पा, प्रसन्नजीत, ज्योति, हाउंड, पंकज, पलक, सलमोन, सचिन, अभिषेक, मिन्हाज, रिम्पा, पीहू, बहुत बढ़िया। यहां पे करेक्ट आंसर होगा लाई हरोबा। अब ये कौन से स्टेट का त्योहार है भैया, कौन से स्टेट का, ये बताइए फटाक से। अब जब ऐसा टेढ़ा नाम आ गया तो स्टेट भी पूछ सकता है भैया। यहां पे तो छोड़ा ही नहीं योद्धाओं ने, सबने आंसर देना स्टार्ट कर दिया कि सर मणिपुर लिख दो, मणिपुर करेक्ट होगा, ठीक है। बाकी देखिए मकर संक्रांति और पोंगल जो है ये कौन से फेस्टिवल है? अपने हार्वेस्ट फेस्टिवल हैं, तो इनको याद रखेंगे। बहुत बढ़िया, सभी के मणिपुर आ गए हैं, मीनू, वाहिदा, पलक, रिम्पा, कैप्टन मॉर्गन। आगे बढ़ेंगे, अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर। In which district of Karnataka is the Brahmagiri wildlife sanctuary located? Karnataka के किस जिले में ब्रह्मगिरी वन्यजीव अभ्यारण्य स्थित है? हसन, मंड्या, कोडागू और उडुपी। अभी तक तो आपको नेशनल पार्क पूछते थे, वो भी स्टेट का नाम पूछते थे, यहां भैया डिस्ट्रिक्ट में घुस गए, मतलब लेवल बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं यहाँ पे।
पर बच्चे तो इसको भी नहीं छोड़ेंगे। मीनू ने कहा सर ए ऑप्शन, कुछ कह रहे हैं सी ऑप्शन, कोडाकू कोडाकू, जेबा, पलक, रिम्पा, रंजन, यहां पे कोडाकू आ रहा है, 360% बोल रहे हैं यहां पे कुछ लोग, बहुत बढ़िया। तो यहां पे करेक्ट आंसर है कोडाकू। क्या है? कोडाकू है। तो इसी बात पे हम क्या करेंगे, एक बार शेयर कर देंगे, क्योंकि यहां पर तो योद्धा जो युद्ध लड़ रहे हैं, बहुत ही गजब का मजा आ गया। और योद्धाओं को जोड़िए। चलिए आगे बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर, Which of the following gland is present between lungs? निम्नलिखित में से कौन सी ग्रंथि फेफड़ों के बीच में होती है? थाइमस, हाइपोथैलेमस, पिट्यूटरी और पीनियल। यहां पे लोगों ने कहा है सर थाइमस बोल रहे हैं डी, ठीक है ए ऑप्शन, प्रिया बोल रही है सी, कुछ लोग बोल रहे हैं टू, ए ए ऑप्शन आ गया है, ए आ रहा है यहां पर, आ, ठीक है ठीक है, सैलमोन, रिम्पा, अभिलाषा, रंजन, यहां पर करेक्ट आंसर होगा थाइमस। ये क्या होता है? ये हमारे लंग्स के बीच में होता है। हाइपोथैलेमस कहां पर प्रेजेंट होता है? ये ब्रेन में प्रेजेंट होता है, ठीक है। पिट्यूटरी ग्लैंड को हम क्या बोलते हैं? मास्टर ग्लैंड बोलते हैं। क्या बोलते हैं? मास्टर ग्लैंड बोलते हैं। और पीनियल ग्लैंड को क्या बोला जाता है? स्मॉलेस्ट ग्लैंड। कौन सा? स्मॉलेस्ट ग्लैंड, ठीक है। और एड्रिनल ग्लैंड, जो एड्रिनल ग्लैंड जिसको हम कहते हैं इमरजेंसी ग्लैंड, कौन सी? इमरजेंसी ग्लैंड, वो कहां होती है? किडनी के ऊपर होती है। तो लोकेशन क्या है? किडनी के पास, ठीक है। चलिए, हाँ बहुत बढ़िया। चलिए आगे बढ़ते हैं, चलिए आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। Which of the following is a major component of vinegar? निम्नलिखित में से कौन सा सिरका प्रमुख घटक है? Lactic acid, nitric acid, acetic acid और साइट्रिक एसिड। बताइए फटाफट से। सौरभ कह रहे हैं सर सी मतलब एसिटिक एसिड के साथ जाना चाहता हूं। हेमलता कह रहे हैं डी। डी कैसे होगा? ये साइट्रिक एसिड आप कैसे जा रहे हो? हाँ अभी सबके आ रहे हैं C, C option, Afsana, Priya, Jyoti, captain Morgan, Rimpa, Priyanka, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया यारो। यहां पे करेक्ट आंसर होगा एसिटिक एसिड। भैया इसी को तो फॉर्मूला होता है क्या? C H three C O O H, ठीक है, तो इसको भूलेंगे नहीं। साइट्रिक एसिड मतलब जो खट्टा हो, ये किसमें मिलता है आपको? ये मिलेगा आपको लेमन में, ऑरेंज में, ठीक है, सारे खट्टे फ्रूट्स में मिल जाएगा। और ये भी याद रखना है कि इसकी कमी से क्या हो जाती है भैया? स्कर्वी हो जाती है, ठीक है। और जो इससे मिलता है वो मिलता है हमें विटामिन सी। क्या मिलता है? विटामिन सी, ये भी याद रखेंगे।
चलिए बहुत बढ़िया दोस्तों, बहुत बढ़िया, आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर, In which year was the foundation stone of the Gateway of India laid in Bombay, now Mumbai? Bombay में गेटवे ऑफ इंडिया की आधारशिला किस, आ, किस वर्ष रखी गई थी? 1920, 1915, 1911 और 1905। एबी डिविलियर्स ने कहा है सर 1911, कुछ लोग कह रहे हैं 15, यहां पे कंफ्यूजन क्रिएट हो गई। मिनहाज कह रहे हैं 11 11 11, मतलब ऑप्शन नंबर 3। तो चलिए यहां पर करेक्ट आंसर जो होगा वो होगा ऑप्शन नंबर 3, 1911। अब इसके देखिए आर्किटेक्चर कौन थे, सबसे ज्यादा क्वेश्चन पूछा जाता है कि इसके आर्किटेक्चर कौन थे, बताइए फटाक से, देखते हैं किसका जवाब सही आता है। यहां पर अभी नहीं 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 लुटियन नहीं है सौम्या जी, बताइए फटाफट से बताएंगे। हाँ सौरभ बिल्कुल सही, विटेट करेक्ट होगा। क्या है विटेट, इसके आर्किटेक्चर थे, बहुत बढ़िया। आप लुटियन अगर बोलोगे तो कौन सा आ जाएगा, इंडिया गेट, ठीक है, ये याद रखना, ये इंडिया गेट है और ये कौन सा है, गेटवे ऑफ इंडिया है जो कि मुंबई में है, ये दिल्ली में है, इसको याद रखेंगे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ, लेकिन बढ़ने से पहले सारे योद्धा एक बार शेयर करेंगे जिससे सारे के सारे योद्धा आ जाएं और हम मजे के साथ क्वेश्चन को सॉल्व करें। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर, Which of the following is not a vertebrate? निम्नलिखित में से कौन एक कशेरुक नहीं है? बर्ड, फिश, स्नेल और मैमल। बड़े आसानी से क्वेश्चन है भैया, इसको तो छल्ली कर दो, क्या करो, दिल पे वार डायरेक्ट। यहां पर आ रहा है snail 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 snail, आखिर जवाब में आ गया और करेक्ट आंसर स्नेल होगा। अब देखिए नॉट अ वर्टिब्रेट मतलब वो आदमी जिसमें, आदमी हो या जानवर, जिसमें क्या हो, बैकबोन ना हो, ठीक है, बैकबोन ना हो, स्पाइनल ना हो, तो वो वर्टिब्रेट नहीं होते हैं। तो यहां पे करेक्ट आंसर होगा स्नेल। भैया चिपक जाता है, आपने देखा होगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला प्रश्न है, Which of the following was previously known as the Lady Willingdon Park? निम्नलिखित में से कौन से पार्क को पहले लेडी विलिंगडन पार्क के नाम से जाना जाता था? Lodhi garden, Mughal garden, deer park, Buddha Jayanti park. यहां पर आ रहा है ए ऑप्शन, ए ऑप्शन आ रहा है, रो, रोहन बोल रहे हैं two option, Lodhi garden, Lodhi garden आ गया। तो यहां पे करेक्ट आंसर जो होगा वो लोधी गार्डन होगा। अब इससे मैं क्वेश्चन पूछना चाहता हूं कि भैया जो दिल्ली सल्तनत में लोधी थे उनका फाउंडर कौन था भैया, फाउंडर बताइए।
हाँ देखते हैं किसका सही जवाब आता है। देखिए फाउंडर कौन थे? बहलोल लोधी। कौन? बहलोल लोधी, ठीक है। और लास्ट कौन थे? अपने इब्राहिम, इब्राहिम लोधी, ठीक है। बहुत बढ़िया, सारे योद्धाओं ने फटाफट से आंसर दिया है। जिस तरह से आंसर दिया है फटाफट से, उसी तरह से एक बार फटाफट शेयर करेंगे और लाइक करेंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। Who among the following was the last ruler of the Nanda dynasty? नंद वंश का अंतिम शासक कौन था? कैवर्ता, पांडुका, धनानंद और गोविशंका। यहां पे धनानंद लोग बोल रहे हैं। आ, ठीक है, अफसाना का भी आ रहा है धनानंद, धनानंद, ठीक है, ठीक है, ठीक है। यहां पे करेक्ट आंसर, बिल्कुल यहां पे करेक्ट आंसर जो होगा वो होगा ऑप्शन नंबर थ्री धनानंद। और ये कहां के थे, कौन से डायनेस्टी के? वो नंद डायनेस्टी के थे। आप बताइए कि पहले डायनेस्टी किंग कौन थे नंद के, फटाफट से बताएंगे। पहले राजा। सी सी आ गया है, very good, easy, Yadav, Anju, बहुत बढ़िया। सौरभ ने कहा है सर महापद्मनंदा, वेरी गुड, बहुत बढ़िया। महापद्मनंदा जो थे वो पहले राजा थे, तो ये भी याद रखना है। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। Archaeologist R Nagaswamy was honoured at the silver jubilee international conference at of art by which country? पुरातत्वविद are Nagaswamy को किस देश द्वारा रजत जयंती अंतरराष्ट्रीय सम्मेलन में कला में सम्मानित किया गया था? नेपाल, भूटान, बांग्लादेश, चाइना। देखिए नेबरिंग कंट्रीज पे बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं एसएससी में, तो नेबरिंग कंट्रीज को छोड़ना नहीं है, ठीक है, छोड़ना नहीं है नेबरिंग कंट्रीज को, अपने दुश्मन नहीं है, ऐसा नहीं छोड़ेंगे। ऐसा क्या एसएससी वाले भी बोल रहे हैं हम नहीं छोड़ेंगे, क्वेश्चन तो पूछेंगे। बांग्लादेश, बांग्लादेश आ रहा है सभी का। अभिलाषा ने कहा है बांग्लादेश, पलक कह रहे हैं सर कंफ्यूजन है भूटान। आ, अब सैलमोन ने कहा है स्किप कर रहे हैं, सांप से बच रहे हैं, ओके। दीदी ने कहा है ए मतलब नेपाल, बट यहां पर करेक्ट आंसर जो होगा वो होगा option number C. Saurabh very good, Bangladesh correct answer है। जहां पर अभी कौन है प्राइम मिनिस्टर? शेख हसीना है, ठीक है, ये भी याद रखना है। Captain Morgan very good, three option जो होगा वो हंड्रेड परसेंट करेक्ट होगा। आगे बढ़ेंगे। Borra caves are situated on the east coast of India in which of the following hills? Borra गुफाएं भारत के पूर्वी तट पर निम्नलिखित में से किस पहाड़ी पर स्थित है? अनंतनाथ गिरी हिल, नलामला हिल, हॉर्सले हिल और नागरी हिल।
हाँ देखते हैं यहाँ पे रिम्पा कह रहे हैं टू ऑप्शन, मतलब नल्लामला हिल के साथ जा रहे हैं। रुपियन ने कहा है सर ऑप्शन नंबर फोर, रजत ने कहा है टू, प्रशांत ने कहा है टू, रंजन ने कहा है सी। ठीक है, यहाँ पे नल्लामला हिल्स के साथ जा रहे हैं तुषार भी, लेकिन करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर वन है आनंदगिरी हिल। कौन सा है? आनंदगिरी हिल। हाँ अभिषेक आप बिल्कुल करेक्ट हैं। चलिए यहां पे आगे बढ़ेंगे। When we cut onion the synthase enzyme converts the amino acid sulfoxide of the onion into which acid? जब हम एक प्याज काटते हैं तब सिंथेसिस एंजाइम प्याज के अमीनो अम्ल को सल्फोऑक्साइड को किस अम्ल में परिवर्तित करता है? Nitric acid, citric acid, sulphonic acid और सल्फ्यूरिक एसिड। बड़े आसानी से आंसर दे सकते हैं और यहां पर योद्धाओं ने दे दिया, छल्ली छल्ली कर दिया पलक ने, क्योंकि कह दिया सर हंड्रेड परसेंट सी होगा, तो मैं यही कहना चाहूंगा कि सही हैं आप। AB de Villiers very good, sulphonic acid correct answer है। सल्फ्यूरिक एसिड कर देगा भैया, तो हम तो एसिड खिला रहे हो, लेकिन उसमें भी सल्फ्यूरिक एसिड खिलाओगे तो हम जिंदा कहां बचेंगे, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, which law of physics state that the force between the two electric charges reduces to a quarter of its former value when the distance between them is doubled? भौतिकी का आ, कौन सा नियम बताता है कि दो विद्युत अवशेषों के बीच में लगने वाला बल अपने पूर्व मान को एक चौथाई का कम कर देता है जब उनके बीच की दूरी दोगुनी हो जाती है? Coulomb's law, Hooke's law, Pascal's law और स्टीफेंस लॉ। लोग कह रहे हैं कूलम सर आ जाओ यहाँ पे, Rimpa, Aditya, Salmon, captain Morgan, Minhaj, Ayushi, Abhishek, Prasannajit, Zeba, बहुत बढ़िया। यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा कूलम्स लॉ, क्योंकि कूलम्स लॉ क्या कहता है भैया, प्रोडक्ट ऑफ टू चार्जेस, भैया दो चार्ज जो हैं Q1 Q2 upon R square, ये चार्जेस हैं और ये आर स्क्वायर है, मतलब इनवर्सली प्रोपोर्शनल होगा, फोर्स जो होगा वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल होगा। अब आर स्क्वायर की जगह टू स्क्वायर करोगे तो ये इनवर्सली क्या हो जाएगा, वन अपॉन फोर। यही तो क्वेश्चन में बात कर रहा है वो कि अगर आप डबल करोगे डिस्टेंस को तो वो वन बाय फोर्थ हो जाएगा। अब हुक्स लॉ कहता है कि stress is directly proportional to strain. क्या बोलता है? Stress is directly proportional to strain. Pascal's law क्या कहता है, अगर कोई लिक्विड है और उस पर हमने प्रेशर लगाया है तो एट ईच पॉइंट क्या होगा, एट ईच पॉइंट प्रेशर जो होगा वो इक्वली डिस्ट्रीब्यूट होगा। ठीक है, क्या होगा, इक्वली होगा, मतलब सेम होगा। और स्टीफेंस लॉ क्या कहते हैं कि भैया जो रेडिएशन है वो फोर्थ पावर के प्रोपोर्शनल होती है। क्या है, फोर्थ पावर ऑफ टेम्परेचर। ठीक है, ये भी याद रखेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्र... हाँ, हाइड्रोलिक ब्रेक जो होते हैं वो पास्कल्स लॉ पे वर्क करते हैं। वेरी गुड।
चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। Object that shine in the night sky are known as, रात को आकाश में चमकने वाली वस्तुओं को निम्न नाम से जाना जाता है, मीटरोइड्स, कॉन्स्टिलेशन, एस्टेरॉइड और सेलेस्टियल बॉडीज। यहां पे एस्टेरॉइड बोल रहे हैं, कुछ लोग सेलेस्टियल बॉडी कह रहे हैं। संतोष गुड इवनिंग, फटाफट से जुड़ जाइए। प्रीति बोल रही है डी ऑप्शन मतलब सेलेस्टियल बॉडी, बहुत बढ़िया। यहां पे करेक्ट आंसर होगा option number four celestial body. यहां क्यों? क्योंकि जो भी एनवायरनमेंट के बाहर मतलब एटमॉस्फेयर के बाहर है, चाहे फिर वो सन हो, मून हो, प्लेनेट हो, वो हमारे सेलेस्टियल बॉडी हैं। यहां पे देखिए दो तरह के बॉडी होते हैं, एक होते हैं लुमिनस और एक होते हैं नॉन लुमिनस। लुमिनस बॉडी वो होती है जिसकी खुद की चमक होती है, फॉर एग्जांपल सन, ठीक है। नॉन लुमिनस जिनकी खुद की चमक नहीं होती है, वो दूसरों के उजाले से खुद चमकते हैं, ठीक है। और योद्धाओं आप तो लुमिनस हो, मतलब खुद चमकोगे और दूसरों को भी चमकाओगे, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ, लेकिन एक बार फटाफट से गाइस शेयर कर दो क्योंकि अभी तो जवाब आना स्टार्ट हुए हैं। <laughs> चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। The first ruler of Magadha from the Haryanka dynasty was, Haryanka वंश से मगध का पहला शासक कौन था? अजातशत्रु, अशोक, प्रसन्नजीत और बिंबिसार। भैया अभी इसी के जैसा एक क्वेश्चन किया हमने, छल्ली छल्ली कर देंगे योद्धा हमारे, छोड़ना नहीं है इसको। लोगों ने जवाब देना स्टार्ट कर दिया है, चंदन, पलक, अभिषेक, प्रसन्नजीत, प्रशांत, बहुत बढ़िया। यहां पे जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा बिंबिसार। क्या होगा? Bimbisara is the correct answer. और मगध डायनेस्टी की सबसे पहली जो बनी डायनेस्टी हर्यंका, उसको फाउंड किया बिंबिसार ने। अजातशत्रु इनके लड़के थे। अशोक जो थे ये मौर्यन एम्पायर से थे। कहां से थे? मौर्यन एम्पायर से। और इनके पिताजी कौन थे? बिंदुसार। बिंबिसार नहीं, बिंदुसार, कंफ्यूज नहीं होंगे। और उनके पिता थे चंद्रगुप्त मौर्य, ये भी याद रखेंगे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर यह रहा। Dash became the prime minister of Bhutan in November 2018। Dash नवंबर 2018 में भूटान के प्रधानमंत्री बने। लियोनपो सोना आ, सोनम तोबगी, लियोशन लो, लोते सेरिंग और फिर जिग्मे थिल्ले और सेंगे नेगेदब। यहां पे एबी डिविलियर्स करें, स्टेयरिंग के साथ जा रहे हैं, मतलब सेकंड ऑप्शन के साथ। सब शेयरिंग शेयरिंग आ रहा है, ऑप्शन नंबर टू टू टू। यहां पे तुषार ने स्किप कर दिया है, ठीक है। यहां पे करेक्ट आंसर जो होगा वो होगा ऑप्शन नंबर टू, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, the birth anniversary of dash is celebrated international nurse day every year. Dash की जयंती हर साल अंतरराष्ट्रीय नर्स दिवस के रूप में मनाई जाती है। Mother Teresa, Clara Barton, Alice Walker और फ्लोरेंस नाइटिंगेल। इसको तो बड़े आराम से दे देंगे।
यहां पे लोग कह रहे हैं फ्लोरेंस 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 आ रहा है ऑप्शन नंबर डी, कुछ कह रहे हैं ऑप्शन नंबर ए, मतलब मदर टेरेसा बोल रहे हैं। भैया देख लो कतई जहर सवाल हो गया, क्योंकि कंफ्यूजन लोगों को हो गई है, तो मैं तो यहीं पे लिखूंगा कतई जहर सवाल। ठीक है, देखते हैं किसका सही होता है। कुछ लोग ए बोल रहे हैं, कुछ लोग डी। यहां पे करेक्ट आंसर होगा फ्लोरेंस नाइटिंगेल। क्या होगा? Florence Nightingale, D option correct है। रिम्पा, आनंद, चंदन, बहुत बढ़िया। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। The city of dash is located at the mouth of Yangtze river. Dash का शहर यांगजे नदी के मुहाने पर स्थित है। गुआंगजू, ल्हासा, संघाई, बीजिंग। यहां पे बोल रहे हैं सौरभ सी बोल रहे हैं, मतलब संघाई के साथ जा रहे हैं, कुछ गुआंगजू के साथ जा रहे हैं डिविलियर्स, ठीक है, बीजिंग कुछ लोग जा रहे हैं। ऑप्शन नंबर डी यहां पर अफसाना ने कहा है सर हंड्रेड परसेंट डी होगा, लेकिन मैं कहता हूं कि एक बार आप कंफर्म जरूर होइए। यहां पे करेक्ट आंसर है शंघाई, ठीक है, हंड्रेड परसेंट नहीं बोलते हैं। हाँ बहुत बढ़िया, यहां पर कैप्टन मॉर्गन, ठीक है, हाउंड वेरी गुड। चलिए आगे बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है the dash helps in equalizing the pressure of the earth either side of the ear drum. Dash का uh, के पर्दे, मतलब डैश कान के पर्दे के दोनों ओर दबाव को बराबर करने में मदद करता है। इनकस, फिर ट्यूब, कोशलियर नर्व और मेलियस। यहां पे सौरभ ने कहा है ट्यूब सर, ट्यूब होगी। ए बी डिविलियर्स भी कह रहे हैं ट्यूब होगी सर, बहुत बढ़िया। यहां पे करेक्ट आंसर जो है वो ट्यूब होगी। अब ऐसा क्यों? देखिए आपने कई बार देखा होगा जब अपने घर बनते हैं तो भैया जो मिस्त्री भी होता है वो भी एक ट्यूब लेके आता है, कुछ इस तरह से ट्यूब होती है जिसमें वाटर होता है और वो लेवल बताता है कि क्या ये लेवल सही है। सेम ईयर में भी होता है, वो बैलेंस करते हैं, लिक्विड जो होता है वो बैलेंस करके बताता है कि ये सही है। चलिए आगे बढ़ते हैं एक बार फटाफट से गाइस। देखिए यहां पर आप लोग अभी 142 हैं लेकिन लाइक सिर्फ 82 हैं, क्यों? चलिए आगे बढ़ेंगे। The process of coating grooves और engraving the ornament with the coloured enamels is called. रंगीन मीनाकारी के साथ आभूषणों में कटी हुई लकीरें या उत्कीर्णीकरण कोटिंग की प्रक्रिया को डैश कहता कहा जाता है। मीनाकारी, चिंकारी, फुलकारी और जोरदेजी। सौरभ ने कहा ए ऑप्शन, डिविलियर्स कह रहे हैं सर यहां पर होगा। अफसाना ने कहा है सर मीना। यहां पे तो भैया क्वेश्चन देख के ही आपको पता चल जाएगा, हिंदी में पढ़ेंगे और इंग्लिश में आंसर दे देंगे। क्या करेंगे? हिंदी में पढ़ेंगे और इंग्लिश में आंसर देंगे। बहुत बढ़िया योद्धाओं। फुलकारी क्यों होगा पलक? मीनाकारी होगा ना भैया, मीनाकारी मीनाकारी ही करेगा ना।
चलिए आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर यह रहा। Dash is the largest city in Sri Lanka. Dash Sri Lanka का सबसे बड़ा शहर है। निगोम्बो, कोलंबो, जफना, कैंडी। यहां पर लोगों ने कहा है ए ऑप्शन मतलब नेगोम्बो के साथ जा रहे हैं, कुछ लोग बी के साथ जा रहे हैं मतलब कोलंबो के साथ जा रहे हैं। भैया भाई बहन नहीं है कि दोनों को टिक लगाना है, नेगोम्बो कोलंबो दोनों अलग अलग हैं। हाँ अभी सही आ रहा है। यहाँ पे छाया ने कहा है कोलंबो सर हंड्रेड परसेंट होगा, बाकी सभी रंजन, हाँ ठीक है, यहाँ पे करेक्ट आंसर है कोलंबो। ठीक है, अब आपको बताना है श्रीलंका की कैपिटल वो कौन सी है? जयवर्धने कैपिटल। कौन सी है? जयवर्धने कोटे। ये क्या है? कैपिटल। तो ये भी याद रखेंगे, पहले कोलंबो थी, बाद में चेंज कर दी गई। वेरी गुड सौरभ, बहुत बढ़िया। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ेंगे। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर यह रहा। The last recognise king of the Gupta kingdom was. Gupta साम्राज्य के अंतिम मान्यता प्राप्त राजा थे बिंबिसार, विष्णुगुप्त, अशोक और समुद्रगुप्त। यहां पे आ गया है, सौरभ ने कहा है विष्णु, डिविलियर्स भी कह रहे हैं विष्णु, सबके विष्णु आ रहे हैं, कुछ लोग अलग भी दे रहे हैं क्या? नहीं नहीं नहीं, सबके आ गए हैं यहां पर कि विष्णुगुप्त होगा, तो करेक्ट आंसर विष्णुगुप्त है। हमने अभी पढ़ा बिंबिसार तो हरियंका डायनेस्टी से थे, तो इनको कैसे गुप्ता डायनेस्टी में डाल दिया जाए, तो इनको रिमूव करो। अशोक जी को अभी अपन ने पढ़ा कि भैया ये मौर्य डायनेस्टी से थे, तो इनको हम गुप्ता डायनेस्टी में कैसे डालेंगे। समुद्रगुप्त थे डायनेस्टी से, लेकिन ये नहीं है, इनको क्या बोला जाता था? इंडियन नेपोलियन बोला जाता था, ये याद रख लेंगे। ठीक है, चलिए करेक्ट आंसर यहां पे विष्णुगुप्त हो जाएगा। और फाउंडर कौन थे ये भी याद रखिए, वो थे श्रीगुप्त। कौन थे? श्रीगुप्त, ये भी याद रखना है। और गुप्ता पीरियड को का, क्या कहा जाता था? Golden period. क्या बोलते थे? Golden period. चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर यह रहा। Lucifer is the another name of for the planet. Lucifer dash ग्रह का दूसरा नाम है। सैटर्न, वीनस, मार्स, जुपिटर। फटाफट से बताएंगे, देखते हैं किसका सही जवाब आता है। आ, गोल्डन पीरियड, गोल्डन पीरियड ठीक है। वीनस, वीनस यहां पर आ रहा है, मतलब ऑप्शन नंबर टू के साथ जा रहे हैं सभी। मिन्हाज, आ, कुछ को कंफ्यूजन भी है। अफसाना ने कहा है सर कंफ्यूजन तो नहीं है मुझे, हंड्रेड परसेंट। पलक को कंफ्यूजन है। यहां पे करेक्ट आंसर होगा वीनस। ठीक है, तो ये याद रखना है। ये कैसा है? हॉटेस्ट प्लेनेट भी है। कैसा है? हॉटेस्ट प्लेनेट भी है, ये भी याद रखना है। ठीक है, सैटर्न की सबसे ज्यादा सैटेलाइट्स हैं, सबसे ज्यादा सैटेलाइट है सैटर्न की, कितनी है? 82 है। मार्स बताइए, इसको ट्विन कहा जाता है किसका? अर्थ का। जुपिटर सबसे बड़ा प्लेनेट है, लार्जेस्ट प्लेनेट है, जो कि किसका है भैया बताइए? गैस बॉल है ये, गैस बॉल। अगर आप सोच रहे हो कि अर्थ की तरह जाओ और खड़े हो जाओ तो वहां खड़े नहीं हो पाओगे, गैस बॉल है, डेंसिटी ज्यादा है, गैस बॉल है। अच्छा मैंने क्या बोल दिया, सॉरी मार्स बोल दिया, सॉरी ट्विन है, वीनस है, ठीक है, ट्विन वीनस है, याद रखेंगे। चलिए आगे बढ़ी। हाँ गैस जायंट है, गैनीमीड इसका सबसे बड़ा सैटेलाइट है। कैसा है? गैनीमीड सबसे बड़ा सैटेलाइट है, ये भी याद रखेंगे। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ, लेकिन एक बार फटाफट से गाइस शेयर कर दो और फिर बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। गेमर जी यहां पे जुपिटर के सबसे ज्यादा सैटेलाइट नहीं है, प्लीज एक बार जाके चेक करिए। आगे बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। Which of the following is not a part of brain, इनमें से कौन मस्तिष्क का हिस्सा नहीं है? मेडुला, पोन्स, थैलेमस और पिन्ना। फटाफट से बताएंगे। सौरभ ने कहा है बी, हाँ ठीक है, यहां पे पिन्ना आ गया है। हाँ अनिल 82 है सैटेलाइट which is सबसे ज्यादा है, तो इसको याद रखेंगे। पिन्ना पिन्ना सबके आगे हैं। आदित्य, कैप्टन मॉर्गन, तुषार, मिनाज, बहुत बढ़िया। यहां पे करेक्ट आंसर जो होगा वो होगा पिन्ना, क्योंकि पिन्ना हमें पता है ये कहां पर होता है, ईयर पे होता है, आउटर साइड पे, ये दिख रहा होगा आपको, इसको अपन कहते हैं पिन्ना, ठीक है। बाकी मेडुला, पोन्स और थैलेमस ये तीनों ब्रेन में होते हैं, ठीक है, तो भूलना नहीं है। चलिए आगे बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर ये रहा। Calcium sulphate dihydrate is commonly known as, calcium sulphate dihydrate आमतौर पर के रूप में जाना जाता है, ग्लास, एस्बेस्टोस, लाइमस्टोन और जिप्सम। यहां पे आ, मोदी जी आपके आंसर डेफिनेटली देखे जा रहे हैं, अगर आप करेक्ट आंसर देते रहोगे तो डेफिनेटली लिए जाएंगे। प्रिया, पलक, आ, Modi ji, hound, captain Morgan, Rajat दीदी। यहां पे एक्चुअली क्या होता है, फास्ट रेटिंग से आप लोगों के कमेंट जा रहे होते हैं और अगर मुझसे मिस हो जाता है तो प्लीज माफ करिए आपको, लेकिन चेक करना है कि आपका आंसर सही है या नहीं। नाम तो सिर्फ एक लेना छोटी बात है, यहां पर सिर्फ पता चलता है कि हाँ इन्होंने सही जवाब देते जा रहे हैं, पर यहां पर इतने सारे लोग हैं, सबका एक साथ नाम लेना मुश्किल है। चलिए आगे बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। The Gupta ruler imposed a fine called which was plough tax paid by every cultivator owning a plough. गुप्त शासक ने डैश जुर्माना लगाया जो एक हल की हल के मालिक के रूप में प्रत्येक किसान द्वारा अदा किया जाता था, जाने वाला हल करता था। हलीवर्का, हिरान्या, करा और शुल्क। बताइए। सौरभ ने कहा यहां पे बी ऑप्शन।
ठीक है, अभिषेक कह रहे हैं हिरण्या, कुछ लोग पलक कह रहे हैं सर शुल्क में कंफ्यूजन है। सौरभ ने कहा है बी ऑप्शन हिरण्या, हिरण्या आ रहा है सभी का। अफसाना ने कहा है सर हंड्रेड परसेंट। कैप्टन मॉर्गन कह रहे हैं टू भैया, लेकिन यहाँ पे हली वकरा, क्या हली वकारा जो था वो सही था। हाँ यहाँ पे कुछ लोगों ने हाउंड ने सही दिया है। Very good, option number one Anil very good, Pramod very good, Rimpa very good. चलिए आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन के लिए। Who among the following publishes the Economic Survey of India? इनमें से कौन भारत के आर्थिक सर्वेक्षण के प्रकाशित करता है? Institute of Finance, National Development Council, Indian Statistical Institute, Ministry of Finance. लोगों ने यहां पर देखते हैं एनएसओ, एनएसओ आ रहा है, फाइनेंशियल आ रहा है एबी डिविलियर्स की तरफ से। ठीक है, यहां पे करेक्ट आंसर थ्री और फोर में लोग कंफ्यूजन हो रहे हैं, मतलब इंडियन स्टैटिस्टिकल इंस्टीट्यूट और मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस में कंफ्यूजन हो रही है लोगों को। यहां पे करेक्ट आंसर लेकिन जो है कैप्टन मॉर्गन, यहां पे ऑप्शन नंबर थ्री नहीं होगा, मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस करेक्ट है। Very good Rimpa, Minhaj, Aditya very good, Ayushi very good. चलिए आगे बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। Hiuen Tsang hailed as the prince of pilgrim visited the India during the region of. Hiuen Tsang यात्रियों के राजकुमार के रूप में प्रतिष्ठित राजा के डैश के शासनकाल दौरान भारत का दौरा किया। विष्णुगुप्त, समुद्रगुप्त, अशोक और हर्ष। अरे भैया कितनी बार इसको हम कितनी बार करें और लेकिन गलत ये अब हमसे नहीं हो सकता, क्योंकि इसका करेक्ट आंसर जो होगा वो हर्षा होगा, मतलब हर्षवर्धन होगा। इन्होंने बुक लिखी थी, कौन सी? हर्षचरिता। कौन सी लिखी थी? हर्षचरिता। सॉरी इन्होंने नहीं लिखी थी, वो बाणभट्ट ने लिखी थी, लेकिन हर्ष के समय में ही आए थे ह्यूएनसांग, ये भूलना नहीं है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। One horse power approximately equal to dash watt. एक अश्व शक्ति इज इक्वल टू लगभग डैश वॉट है। छह सौ चौहत्तर, छह सौ सैतालीस, सात सौ चौसठ और सात सौ छियालीस। यहां पर लोगों का आ रहा है सर 746, 746, मतलब ऑप्शन नंबर डी के साथ जा रहे हैं। सही बात है, बिल्कुल सही बात है। यहां पे करेक्ट आंसर होगा वो होगा 746 किलो वाट, सॉरी 746 वाट। बहुत बढ़िया स्वाति, छाया वेरी गुड। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ेंगे, लेकिन एक बार फटाफट से लोग शेयर करेंगे और लाइक करेंगे। हाँ कैप्टन मॉर्गन 100%, 746 is the answer. अगला प्रश्न है, Kiribath is a rice dish from. Kiribath dash का चावल से बना एक व्यंजन है। नेपाल, श्रीलंका, म्यांमार, भूटान। मैंने कहा नेबरिंग कंट्री से भैया बहुत पूछता है एसएससी, बिल्कुल छोड़ेंगे नहीं नेबरिंग कंट्री को।
यहां पे लोग कह रहे हैं सर म्यांमार, कुछ कह रहे हैं भूटान, मोदी जी ने कहा है म्यांमार। एबी डिविलियर्स कह रहे हैं सर श्रीलंका हंड्रेड परसेंट। अभिषेक ने भी कहा है श्रीलंका, कैप्टन मॉर्गन कह रहे हैं श्रीलंका। जब श्रीलंका सबकी तरफ से आ रहा है तो Sri Lanka is the correct answer. देखिए श्रीलंका का पुराना नाम क्या था? स्नेहलीज। क्या था? सिन्हेलीज, ये भी याद रखेंगे। Sinhalese was the oldest name of Sri Lanka. चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। हाँ, शेलॉन भी बोलते थे, वेरी गुड। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर, dash economies all productive resources are owned and controlled by the government. Dash अर्थव्यवस्थाओं में सभी उत्पादक संस्थान सरकार में स्वामित्व और नियंत्रण में होते हैं। मिक्स्ड, डुअल, सोशलिस्ट और कैपिटलिस्ट। एबी डिविलियर्स ने कहा है सर सोशल। यहाँ पे बाकी लोग का भी सी ऑप्शन आ रहा है, चाहे यहाँ पर डिविलियर हो, सौरभ हो, प्रसन्नजीत, प्रिया, तुषार, हाउंड, मिनहाज। बहुत बढ़िया गाइस, बहुत बढ़िया। यहाँ पे करेक्ट आंसर जो होगा वो होगा अपना सोशलिस्ट। बिल्कुल भी कंफ्यूजन नहीं था इस क्वेश्चन को, तो हमने क्या किया, धाराशाही कर दिया, खत्म कर दिया। आगे बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। Who among the following was a famous qawwali singer? इनमें से कौन एक प्रसिद्ध कवाली गायक था? बड़े गुलाम अली खान, नुसरत फतेह अली खान, नाजिया हसन और बेगम अख्तर। जल्दी जल्दी जवाब देंगे। यहाँ पे आ गया ऑप्शन नंबर बी, बी लोग कह रहे हैं नुसरत फतेह अली खान, और ये क्वेश्चन अपन ने पहले भी किया है। वेरी गुड, बड़े गुलाम नहीं होगा, नुसरत फतेह अली खान होगा, ठीक है, ये याद रखेंगे। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, dash is the world's highest polo ground is located in Pakistan. Dash दुनिया का सबसे ऊंचा पोलो मैदान पाकिस्तान में स्थित है। ओकारा, शंडूर, कसूर, अटोक। भैया नेबरिंग कंट्री नहीं भूलेंगे, नेबरिंग कंट्री के क्वेश्चंस आज लेकर आए हैं ज्यादा। रिम्पा ने कहा है टू, मतलब बी के साथ जा रहे हैं, बी के साथ। यहां पर जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, शांडूर। बहुत बढ़िया, बहुत से लोगों ने सही जवाब दिया है। Easy cooking, very good. Adarsh, Palak, बहुत बढ़िया रिम्पा। चलिए आगे बढ़ेंगे। ओए होए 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 होए, आज तो यहीं पर होता है समय समाप्त, जहां पर हमने आज मॉक टेस्ट थर्टीन लगाए, मतलब थर्टीन मॉक टेस्ट अभी तक लगा चुके हैं और अपनी तैयारी को पुख्ता करते जा रहे हैं। तो गाइस इसी तरह से तैयारी करना है आपको। और देखिए पीडीएफ आपको मिल जाएगा, कहां पर मिलेगा आपको सीधा जाना है टेलीग्राम पे, सर्च करना है गौरव मौर्य Sir testbook आपको सारी पीडीएफ टेलीग्राम पर मिल जाएंगी और आप डिस्कशन भी वहां पर कर सकते हैं, लोग आपको साथ डिस्कशन कर सकते हैं। पढ़ाई इसी तरह से करते रहिए और बहुत अच्छा लगता है दोस्तों जब आप जैसे योद्धा जुड़कर पूरे मन के साथ तैयारी करते हैं और कहते हैं झुकूंगा नहीं, क्योंकि लोगों ने तो बहुत कमजोर समझा है, अब हमारा रिजल्ट बोलेगा चीख चीख कर नहीं, ये मेहनत जब होगी सिलेक्शन के बाद ही दिखेगी। ठीक है, चलिए मैं आपसे अलविदा लेता हूं। अपना ख्याल रखिएगा, अपनों का ख्याल रखिएगा। मैं आपसे कल फिर इसी समय मिलूंगा सुनहरी शाम में 6 से 7। तब तक के लिए आपका दोस्त आपसे अलविदा लेता है। Bye bye, good night.